हलो बच्चों स्वागत है आप सभी का लेट्स डिसकस में इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे क्लास 10 सब्जेक्ट होगा हमारा मैथमेटिक्स और यह वर्क सीट है वर्क सीट नमबर 71 जो की 19 जनवरी 2022 के लिए है ठीक है? 90 अब जनवरी 2022 के लिए तो इस वर्क सीट में हम पिछले ही वर्क सीट के जैसे ही वॉल्यूम आफ कम्बिनेशन आफ सॉलिट्स पढ़ेंगे मतलब अगर सॉलिट्स को कम्बाइन कर दिया जाए तो उनका वॉल्यूम कैसे निकलेगा इससे रिलेटर हम लोग किश्टन इसमें पढ़ेंगे ठीक है चलिए अब देखिए यहाँ पर फर्स्ट एक्जाम्पल दिया है इसका कहने का मतलब यह है कि एक सिलेंडर है 80 सिंटिमीटर का उसके उपर एक कोनिकल सेप का टैंक है ठीक है एक कोनिकल सेप है जिसकी उजाई कितनी है 40 सिंटिमीटर ठीक है और जो बेस है वो सेम है रेडियस कितना है बेस का 30 सिंटिमीटर ठीक है तो यह कितना हो जाएगा अपना 30 सिंटिमीटर चलिए मतलब इस टैंक में कितना लीटर पानी आ सकता है तो देखे अब पूरे टैंक में कितना लीटर पानी आएगा तो पहले उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा इसका वाल्यूम निकालना पड़ेगा ठीक है इस पूरे टैंक का हमको वाल्यूम निकालना पड़ेगा तब हमको मिलेगा कि इतना लीटर पानी आएगा क्योंकि यहां पर देख सकते हैं एक मीटर क्यूब में यानि एक मीटर क्यूब वॉल्यूम में एक हजार लीटर पानी आता है समझ में आया है तो हमको सबसे पहले वॉल्यूम निकालना पड़ेगा ठीक है तो चलिए अब वॉल्यूम कैसे निकालेंगे इस टैंक का तो यह टैंक जो है वो दो भागों बटा है एक तो सिलेंडर और उपर वाला संकू यानि हमारा कॉन ठीक है तो दोनों का वाल्यूम हम लोग अगर एड करने तो पूरे टैंक का वाल्यूम आ जाएगा ठीक न तो यहां पर देखें जो हाइट आफ सिलेंडर है सिलेंडर की हाइट कितनी दीगए है 80 सेंटीमीटर रेडियस है 30 सेंटीमीटर हाइट आफ कौन यह वाला यह यह कितना है 80 सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर यह तो quantity of water in tank मतलब water, पानी कितना आएगा इस tank में volume of tank in liter लीटर में उसका volume हो जाएगा तो यहाँ पर देखें अब volume of tank कैसे निकलेगा एक तो इस वाले part का volume और उपर वाले part का volume मतलब cylindrical part का volume और conical part का volume तो यहाँ पर volume of cylinder plus volume of cone हो गया अब volume of cylinder कितना होता है, pi square h होता है h1 हम क्यों लिया है, क्योंकि cylinder का height ले रहे है, यहाँ ठीक है जूम करते हैं इसको, चलिए यह हो गया, और volume of cone, यह हो गया 1 by 3 pi r square h2, h2 क्यों? क्योंकि यह cone की height है यहाँ pi r square common ले लिए, इसमें भी pi r square common ले लिए, यहाँ पर बचे h1 और यहाँ पर 1 by 3 h2 value रख दो सबका, pi का value 22 बटे साथ, 30 into 30, क्यों लिखा गया है? क्योंकि r का value है 30 का square, यानि 30 कुडे 30 30 into 30 sc h1 है, और 40 जो है हमारा वो h2 है, सबका हमने multiply कर दिया, यहाँ पर देखिए इन तीनों का, तीनों का multiply किये तो इतना आ गया, और फिर यहाँ पर 80, यह वाला और इसको multiply किये तो 40 बटे 3 आ गया फिर यहाँ पर यह हमारा total आ गया, इसके बाद इसको अगर हम लोग multiply कर दें, तो यहाँ पर इतना आ जाएगा, और यह हमारा total, जो volume था, वो आ गया, ठीक है, चलिए तो volume कितना आया, अब यहाँ पर देख सकते है 2,54,000 centimeter cube, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, कि यह दिया था meter cube में, 1 meter cube बराबर 1000 liter, तो क्या करेंगे सबसे पहले तो इस 1 meter cube को, हम लोग पहले बदलते हैं centimeter cube में, ठीक है न, तो देखे centimeter बदलने के लिए क्या करेंगे अब हम लोग जानते हैं कि 1 meter cube बराबर 1000 liter होता है अब इस 1 meter cube को हम को centimeter में बदलना है, ठीक न, तो 1 meter को ऐसे लिख सकते हैं 1 meter cube को ऐसे लिख सकते हैं अब 1 meter यानि 100 centimeter तो यहाँ पर अंदर में क्या होगा 100 centimeter cube होगा, ठीक है, cube इसका मतलब क्या है 100 का 3 बार गुड़ा, तो यहाँ पर किया है 100 का 3 बार गुड़ा और centimeter cube कर देंगे, तो यह आ जाएगा equal to कितना है, 1000 liter, चलिए इसके बाद, आब देखिए, यहाँ पर बड़ा से गलती किया है, यह वाला चीज, यहाँ पर जो होगा वो होगा, यह कि यह divide में 1000 इधर नहीं होगा, divide में 1000 इधर होगा, ठीक है न, ध्यान रखिए गए इस चीज को, यह divide में 1000 इधर होगा, इस side में क्योंकि, जब हम सारे कि सारे 100 को इधर नीचे ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा, 1000 बाई, 100 इंटू 100 इंटू 100 हो जाएगा, ठीक है तो कुछ 0 कट जाएंगे, 100 बढ़ जाएगा यहाँ पर, कितना आ जाएगा ऐसे होगा, 1 cm3 इक्वल टू 1 बाई 1000 लीटर ठीक है, तो इतना हम लोग लिखेंगे यह थोड़ा सा गलत दिया है, यह डिवाइड में 1000 इधर होगा, इस साइट नहीं होगा अब देखें, अब 1 cm3 में, एक बटे 1000 लीटर आ गया, इसका मतलब इतने cm3 में यहाँ पर जो दिया है, इतने cm3 में इतने में कितना पानी आएगा, multiply कर देंगे तो वही हमने क्या किया 1 by 1000 लीटर से multiply कर दिये, जितना भी हमारा volume आया था उसको, तो कितना आ गया, काटने के बाद हमारा 254 लीटर पानी आएगा इसमें टंकी में, ठीक न तो चलिए, यह चीज आप लोगों ने समझ गया यहाँ पर जो यह प्रसंद दिया गया था, इसको आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया, अब आगे चलते हैं, दूसरा जो example है, उसको हम लोग पढ़ते हैं, बहुत ही आसान है क्या दिया है कि इसमें, एक pen stand is made of a cuboidical shape wood with five conical holes to hold pens इसका मतलब यह है यह जो है, यह cuboidal है, है न, यह क्या है cuboidal है, और इस पर जो गढ़े बनाए गए हैं, यह पाँच गढ़े, ठीक न, यह कैसे हैं conical है, तो इसमें पूँचा यह है, देखे, आगे पढ़ते हैं dimension of the cuboid are 18 cm, 5 cm and 2.5 cm, यानि length 18 cm दिया है और breadth था हमारा दिया है इसका 5 cm और height दिया है 2.5 cm, ठीक है यह dimensions हो गए किसके cuboid के, the radius of each hole जो यह conical hole बनाए गए हैं उनका radius कितना है, 0.5 cm and the depth depth यानि गहराई, कितनी दी गए है 1.4 cm, यानि 1.4 cm find the wood find the volume of wood in the pen stand, अब देखिए जितना भी इसमें लकड़ी लगा है, इस वाले में pen stand में, जितना भी लकड़ी लगा है उसका हमको volume निकालना है कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर ध्यान दे सकते हो, कि जितना भी इस wood का, जो कि vital wood है, उसका जो volume होगा, उसमें से हमने 5 गड़े किये हैं, यहाँ पर, देख सकते हो 5 गड़े, तो 5 गड़ों में जितनी भी लकड़ी लग, निकली होगी उसका volume क्या करना पड़ेगा, हमको घटाना पड़ेगा, यानि सब्ट्रेक्ट करना पड़ेगा, मतलब इसके पूरे volume में से इसके वाइडल, के वाइड के पूरे volume में से, 5 कौनिकल, 5 कौन्स का volume हम लोग निकाल देंगे, तो हमारा लकड़ी का जो volume हो आ जाएगा, ठीक है अब देखे, तो radius आप hole कितना है, 0.5 cm depth कितना है, 1.4 cm जो यह कौनिकल दिया था, ऐसे, ठीक है यह height है, और यह वाला हमारा radius है जो कि 0.5 और height 1.4 cm, ठीक ना अब आगे देखे, तो volume of wood in the pen stand, volume of wood, मतलब इस लकड़ी का volume कितना होगा, पहले तो qbite का volume लिखेंगे, और जितने लकड़ी हमने निकाल लिए, जितना, जितना 5 निकाल ले है न, 5 hole किये उसमें, तो उतना लकड़ी निकल गया होगा तो उसका हम क्या करेंगे, घटा देंगे volume, तो volume of 5 holes घटा दिये, subtract कर दिये अब यहाँ पर देखे जो यह volume of qbite होता हो, क्या होता है, length into breadth into height कर दिया हमने multiply, फिर minus 5, 5 क्यों क्योंकि 5 holes हैं, और volume of qn कितना होता है, 1 by 3 pi r square into h सभी का हमने क्या रख दिया, value रख दिया यहाँ पर, इन तीनों को multiply कि तो 225 आ गया, फिर minus सब का value रख दिये उसके बाद इनको cut peat के जो भी आया, यहाँ पर लिख दिये तो यह कितना आ गया तो यह हो गया हमारा 223.17 cm cube, लकडी का जो हो है हमारा volume आ गया, ठीक है, तो दोना examples हमारे हो गया अब हम लोग चलते हैं, आगे और दो, दो present दिये गए है, दो questions दिये गए है उनको हम लोग solve करते हैं, यह दोनों, ठीक है try yourself के, चलिए इन दोनों को अच्छे से solve करते हैं तो पहला question देखे बचों यहाँ पर पहला question यह दिया है कि गुलाब जामून contains sugar syrup up to about 30% of its volume मतलब यह है इसका कि एक गुलाब जामून है उस गुलाब जामून में जो चासनी है sugar syrup, वो कितना है उसके volume का 30% है, ठीक है तेजिंदर purchased 28 गुलाब जामून मतलब तेजिंदर ने 28 गुलाब जामून खरीदे, each गुलाब जामून is cylindrical in shape having semi-spherical ends, ठीक है जो गुलाब जामून है, वो कैसा है cylindrical है, और दोनों किनारे कैसे है, hemispherical है on both side, ठीक है, दोनों तरफ its height is 5.6 cm जो गुलाब जामून के height है, वो कितनी है 5.6 cm and diameter is 1.4 cm how much sugar did तेजिंदर get, ठीक है सुगर सिरप, है न तो तेजिंदर को कितना सुगर सिरप मिले गए, ये हमको निकालना है, इसमें find करना है तो देखे, चलिए इसको solve करते है गुलाब जामून दिया है हम पहले एक गुलाब जामून के बात करते है ठीक है, फिर 28 का देखा जाएगा एक गुलाब जामून है ये उसकी जो हाइट है, वो कितनी है 5.6 cm और जो डायमेटर दिया है, वो 1.49 cm दिया है 1.4 cm तो उसका जो रेडियस हो जाएगा, कितना हो जाएगा आधा कर दिये इसको, है न 1.4 को आधा कर दिये, तो 0.7 cm आगया, यानि 7 बटे 10 0.7 को कैसे लिख सकते हैं 7 बटे 10 लिख सकते हैं, ठीक है चलिए अब यहाँ पर रेडियस आफ है में स्फेर ये हो गया, निकला आया अब हाइट आफ सिलेंडर, हाइट आफ सिलेंडर देखिए, जो ये होगा height of cylinder यही होगा, है न, cylindrical part का height तो कैसे निकालेंगा भी इसको तो जो यह total है, वो कितना है 5.6 cm, यहां से लेकर यहां तक का distance और length यह कितना है, 0.7 और यह भी 0.7 0.7, 0.7 दोनों साइट से निकाल दिये तो यह वाला आजया गया, यानि 5.6 में हमने क्या किया दोनों साइट से 0.7 माइनस कर दिया, तो कितना हो गया यह 5.6, माइनस 1.4 कितना आगया, 4.2 cm इस 4.2 cm को हम लोग लिख सकता है 42 बाइ 10 cm ठीक है, ऐसा क्यों कर रहे हैं क्योंकि आगे हमको जरूरत पढ़ने वाला है चलिए, अब आगे चलते हैं अब देखे यहां पर जो वाल्यूम होगा एक गुलाब जामन का कैसे होगा इसका वाल्यूम, यानि इस हमिस्पेरिकल का वाल्यूम और इस हमिस्पेरिकल का वाल्यूम प्लस इसका वाल्यूम, यानि यह जो cylindrical part दिया है उसका volume तीनों के volume को क्या करेंगे जोड़ देंगे तो हमारा गुलाब जामन को volume आ जाएगा तो वही लिखे हैं कि volume आफ one गुलाब जामन कितना हो जाएगा यहाँ पर volume आफ cylinder यानि जो बीच वाला part दिया है बेलनाकार cylindrical part plus volume आफ two hemispheres जो किनारे किनारे दोनों hemispheres दिया है उनका दोनों का volume हो जाएगा अब यहाँ पर देखिए तो volume आफ cylinder कितना होता है pi r square h plus हमने क्या कि 2 से multiply किया क्योंकि 2 hemispheres है into 1 hemispheres का volume लिख दिया 2 by 3 pi r q ठीक है यहाँ से pi r square pi r square common है तो बचा यहाँ पर h और यहाँ पर हो जाएगा 2 into 2 4 by 3 into r बचेगा ठीक है अब सभी का हमने value रख दिया है यहाँ पर तो value रखने के बाद देख लिजे यहाँ पर pi का value 22 बटे 7 r यानि 7 by 10 यहाँ पर 7 by 10 7 by 10 into 7 by 10 क्योंकि square में है फिर h का value कितना है 42 बटे 10 यह रख दिये और का value रख दिये हाँ पर फिर इन तीनों को गुड़ा कर दिये साथ साथ काट दिये इन दोनों गुड़ा करके और इतना लिख दिये फिर इसके बाद ये और इन दोनों को गुड़ा करके इतना लिख दिये ठीक है इसको हम लोग जोड़ घटाके यहाँ पर आ गया कितना 154 बटे 30 आ गया ठीक है यह क्या फ्रेक्षन एडिशन फ्रेक्षन है फिर इसके बाद आगे चलते हैं तो यह कितना आ गया यह आ गया 154 into 154 by 100 into 30 यही कर दिये cm3 में ठीक है तो एक गुलाब जामुन का वाल्यूम कितना आया हमारे पास वो आ गया इतना अब एक गुलाब जामुन में कितना परसेंट चासनी है यानि सुगर सिरप है 30% है ठीक है 30% कितना है चासनी है उसमें तो इस टोटल वाल्यूम में से 30% चासनी हमको निकालना पड़ेगा तो कैसे निकालेंगे देखिए यहाँ पर हमने क्या किया नव वाल्यूम आप सुगर सिरफ यानि चासनी इन वन गुलाब जामन मतलब एक गुलाब जामन में चासनी कितना होगा वही हमको फाइंड करना है तो 30% आप बॉल्यूम आप गुलाब जामन यानि गुलाब जामन का 30% बॉल्यूम होगा चासनी का ठीक है तो यहाँ पर देखिए 30% यानि 30 by 100 इन्टू बॉल्यूम आप गुलाब जामन कितना निकाले थे हम लोग 154 इन्टू 154 by 100 इन्टू 30 लिख दिया हमने इसको हमने 30 से 30 कैंसिल कर दिया इसको दोनों को गुड़ा करके यहाँ पर 100 इन्टू 100 से डिवाइड कर दिया तो आ गया इतना ठीक है अब एक गुलाब जामन में जो चासनी आएगा यानि सुगर सिरप आएगा वो कितना आजाएगा इतना आजाएगा ठीक है तो उसने जो तिजंदर था वो कितना गुलाब जामन खरीदा था 28 गुलाब जामन उसने खरीदे थे तो हमने क्या किया एक गुलाब जामन में कितना सिरप आएगा कितना सुगर सिरफ होगा वो थो हमने find कर लिया अब 28 गुलाब जामद में कितना सुगर सिरफ होगा वो हम क्या करेंगे multiply कर देंगे एक में से ठीक है न तो यहाँ पे volume आप सुगर सिरफ in 28 गुलाब जामद कितना हो जाएगा 28 इंटू इसका multiply कर देंगे यहाँ गया 66.4 cm3 यही हमारा answer हो जाएगा ठीक है तो तेजिंदर को 28 गुलाब जामद में कितना चास नहीं मिला कितना सुगर सिरफ मिला तो 66.4 cm3 उसको सुगर सिरफ मिला उसमें ठीक है न तो यह हमारा पहला question हो गया अब आगे चलते हैं हम लोग देखते हैं दूसरा question कैसे solve करेंगे दूसरा question देखिए यहाँ पर इसमें बूला है कि a toy is made by cutting a cylinder of diameter 4.9 cm through a cuboid of dimensions 15 cm x 7 cm x 7 cm find the volume of toy ठीक है न तो देखिए इसको समझाते हैं इसमें यह बोला है कि एक cuboid है और cuboid में से क्या करना है हमको एक जो cylindrical बीच में से काटके निकाल गया है क्यूबआइड में से क्यूबआइड लकडी था बुड उसमें से एक cylinder काटके निकाल लिया है बीच से तो वही हमने यहाँ पर diagram बनाया है देखिए ये cylinder है cuboid है उसके बीच में से cylindrical part काटके निकाल लिया गया है ठीक है और एक खिलोना बनाए गया है तो बोला है कि यह जो पूरा खिलोना है उसका volume कितना होगा कितना आएगा है ना तो देखिए कैसे करेंगे इसको अब देखिए यहाँ पे यह क्या है एक cuboid है cuboid में से cylindrical part निकाल लिया गया है तो पूरे cuboid के volume में से cylinder का volume निकाल लिया गया है है ना तो वही हम लोग भी करेंगे volume of cuboid लिखेंगे और उसमें से cylinder का volume minus कर देंगे तो हमारे जो toy का volume है वो आ जाएगा ठीक है ना तो यही काम हमको यहाँ पर करना है अब आगे देखिए यहाँ पर dimension of cuboid कितना दिया गया है cuboid का यह जो cuboid दिया गया है उसका dimensions क्या क्या है 15 cm height है 7 cm 15 cm लंबाई यह नि लेंध और breadth है 7 cm height है हमारा 7 cm ठीक है तो radius of cylinder यह जो cylindrical part निकाला गया है उसका radius कितना होगा चुकि हमारे पास diameter कितना दिया था 4.9 उसका by 2 कर दिये यह r equal to कितना आगया हमारे पास 4.9 by 2 cm radius आगया ठीक है अब height of cylinder height of cylinder यहाँ से देख पा रहे होंगे जितना इसका length है cuboid का उतना ही हमारा height of cylinder होगा वो होगा ठीक है height of cylinder कितना होगा 15 cm चलिए अब volume of toy निकालते हैं तो toy का volume क्या होगा पूरे cuboid का volume और उसमें से minus कर देंगे हम लोग cylinder का volume जो हमने काटके बाहर निकाल लिया है ठीक है तो volume of cylinder volume of cuboid कितना होता है l into b into h यानि length into breadth into height फिर minus कर दिये किसका volume of cylinder तो volume of cylinder होता है pi r square into h ठीक है सबका value रख दो 15 into 7 into 7 यह जो दिया गया था और यहाँ पर pi का value 22 बटे साथ into r square तो r कितना है 4.9 by 2 4.9 by 2 into 4.9 by 2 into 15 है हमारा height ठीक ना अब इसके आगे हमने क्या किया यहाँ पर 7 से इसको काट दिया 4.9 0.7 time में कट जाएगे ठीक ना और 2 से इसको काट दिये तो यह 11 हो गया 22 को काट दिये 11 से इन सब को गुड़ा करके यहाँ पर लिख दिये और 2 से डिवाइड कर दिये तो इतना आ गया और इन तीनों को गुड़ा किये तो 7.35 आ गया ठीक है चलिए अब इसको माइनस कर देंगे तो यहाँ आ जाएगा इतना हमारा तो यही क्या होगा 22 का वाल्यूम हो जाएगा तो यही एंसर भी हो जाएगा जो पूछा था हमारे questions में कि जो 22 का volume होगा वो कितना होगा तो हमने यहाँ पर निकाल दिया है कि 452.03 cm में आएगा उसका volume तो आप लोग concept बस समझ में आना चाहिए और जो formula बगर है वो तो आप जटके से लगा सकते हैं ना concept समझ में आना चाहिए concept हमारा सिर्फ यहां पे यह था कि इस पूरे cuboid के volume में से कितना volume निकाला गया है तो वो हमको बस देखना था बस हमने यहां पे का किया वही हमने cuboid के volume में cylinder का volume निकाल दिया जो भी cylindrical part निकाला गया था उसका volume निकाल दिया बस हमारा answer आ गया ठीक है तो I hope कि आप लोग अच्छे से समझ गया होंगे जो दोनो examples थे और दोनो questions थे अप लोग ने सब अच्छे से कर लिया होगा अगर आप लोग को अच्छे समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अगर आप चैनल पर नए हैं तो मिलेंगे अपले अगले वीडियो पर अगले बर्क सीट के साथ उसको भी अच्छे से सॉल्व करेंगे तब तक के लिए जैहिंद